जब हम कोई स्वप्न देखते हैं और जब हमारी आँखें खुलती है तो हम स्वप्न फल जानने के लिए बेचैन हो जाते हैं कि मैंने जो सपना देखा है उसका क्या फल होगा, शुभ होगा या अशुभ होगा। अगर आपको सपने में ये चीज़ अगर दिखाई पड़ते हैं तो समझिए कि आपके घर में माँ लक्ष्मी का आगमन होने वाला है, आपको धन वैभव प्राप्त होने वाला है। सपने में इन चीज़ों का दिखना बहुत शुभ होता है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में मधुमक्खी का छत्ता देखना बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर आपको भी यह सपना दिखाई देता है तो इसका मतलब है कि जल्द ही आपको धन प्राप्ति होने वाली है। यदि मधुमक्खी के छत्ते में शहद भी दिखाई दे तो यह भी शुभ संकेत है। अगर आप सपने में किसी ऊँचे वृक्ष पर चढ़ते हुए या किसी ऊँचे स्थान पर चढ़ते हुए देखते हैं तो यह भी एक बहुत शुभ संकेत है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार इस सपने का मतलब है कि आने वाले समय में आपको नौकरी और व्यापार में तरक्की मिल सकती है। यदि सपने में किसी देवी देवता या फिर देवस्थल के दर्शन होते हैं तो यह भी सपना एक बहुत अच्छा सपना है। इस सपने का यह मतलब होता है कि आपके ऊपर भगवान की कृपा होने वाली है। माँ लक्ष्मी जल्द ही आपके ऊपर अपनी कृपा की बारिश करेगी। स्वप्न शास्त्र में सपने में नृत्य करती हुई स्त्री को देखना भी बहुत शुभ माना गया है। यह सपना बताता है कि आपके घर में माँ लक्ष्मी का आगमन होने वाला है और जल्द ही आपको धन प्राप्ति होगी। स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर सपने में आप सांप को उसके बिल के साथ देखते हैं तो इसका यह मतलब होता है कि आपको कहीं से अचानक धन लाभ हो सकता है।